Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम access client solution का टूल बार में से एक और ऑप्शन कवर करेंगे जो है डिस्प्ले से रिलेटेड। तो आपको क्या करना है, इस आइकन को लोकेट करना है और वहाँ पे जैसे ही आप माउस को लेके जाओगे, होवर करोगे वहाँ पे, तो ये आपको एक कुछ डिस्क्रिप्शन देगा, set display cursor and text options. तो इसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही सेलेक्ट करोगे तो ये एक विंडो ओपन होगी जहाँ पे डिस्प्ले से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं जो हम सेट कर सकते हैं, कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो ये कैटेगरी वाइज डिवाइडेड है। पहली कैटेगरी है कर्सर से रिलेटेड। तो देखते हैं यहाँ क्या है। इसमें शेप, शेप अभी जैसे अंडरलाइन पे सेट है और ब्लॉक पे हम इसको चेंज कर सकते हैं। तो देखते हैं, जैसे यहाँ पे मैं कर्सर रख रहा हूँ तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एक छोटा अंडरलाइन शो हो रहा है, है ना। तो ये इसका कर्सर है। अब अगर इसको आप चेंज करना चाहते हो ब्लॉक पे, तो यहाँ से ब्लॉक पे सिलेक्ट करना है और ओके कर देना। तो ये इस तरह से ब्लॉक में चेंज हो जाएगा। एक तो फीचर ये है इसका। दूसरा भी इसको मैं वापस से इस पे कर देता हूँ, पॉइंटर। पॉइंटर में हम क्रॉस हेयर कर सकते हैं या डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट अभी है जो चल रहा है अभी। क्रॉस हेयर अगर आप करोगे, ओके करोगे, तो ये आपको कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है। तो ये क्रॉस हेयर में आपको कर्सर दिखने लग रहा है। ये प्लस जो आ रहा है बड़ा, इसको क्रॉस हेयर बोलते हैं, ठीक है। फिर इसको चाहो तो डिफ़ॉल्ट पे कर दो। मैं सारी सेटिंग्स डिफ़ॉल्ट पे रख रहा हूँ वापस से। अलाउ ब्लिंकिंग कर्सर, अभी अगर जैसे मैं यहाँ पे कर्सर रखता हूँ तो मुझे, अगर मैं कुछ काम कर रहा हूँ तो मुझे कई बार दिखता नहीं कि कर्सर कहाँ पे है। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, ब्लिंकिंग पे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ मैं कर देता हूँ ब्लिंकिंग। तो अब क्या होगा, जहाँ भी मेरा कर्सर होगा वहाँ ब्लिंक करता रहेगा। तो अभी देख रहे हो ये ब्लिंक कर रहा है, है ना। तो ये एक इसका फीचर है, यहाँ पे आप इसको ब्लिंकिंग पे सेट कर सकते हो। और ये कुछ अदर ऑप्शंस रहते हैं, host colour, blinking text, mapped. तो ये क्या होता है, अगर कोई ब्लिंक रिलेटेड फील्ड है तो उसको टर्न ऑन करने के लिए मोस्टली हम यूज़ करते हैं। कलर चेंज करना है, मैप्ड कलर, तो यहाँ से कलर भी चेंज हो जाता है। बट मैं यही रिकमेंड करूँगा कि इन ऑप्शंस को आप नीड हो तो ही यूज़ करें। इसमें क्या होगा, जैसे जब भी कोई टेक्स्ट को ब्लिंक करना है तो इस पर बाय डिफ़ॉल्ट ये होस्ट कलर पर रहता है, वरना आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो और हाँ, एक और चीज़, अगर जैसे मान लो मैंने कुछ इसमें सेटिंग्स में चेंज कर दिया बट बाद में वो मुझे सही नहीं लग रहा और मुझे वापस से रीसेट करना है, तो हमारे पास रीसेट का भी ऑप्शन रहता है। तो यहाँ से आप रीसेट ऑल पे क्लिक करोगे, सब कुछ बाय डिफ़ॉल्ट पे सेट कर देगा, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा की है, अगर आप कुछ सेटिंग्स भूल गए हो कि कौन से सेट की थी तो आप इसको रीसेट ऑल पे जा सकते हो। यहाँ से आपको हेल्प मिल जाएगा। हेल्प के अंदर आप इन, इन ऑप्शंस को देख सकते हो कि ये हम किस पर्पस में यूज़ करते हैं, कौन सी ब्लिंकिंग टेक्स्ट होती है, कौन सा होस्ट कलर, मैप्ड कलर, ठीक है। अब हम देखते हैं सेकंड वाला। सेकंड है रूल लाइन। इसमें क्या है, अगर इसको मैं ऑन कर देता हूँ तो देखते हैं क्या होगा। इसको ऑन करके मैंने ओके किया तो आप देख रहे हो ये क्रॉस, एक बड़ा सा क्रॉस दिख रहा है। ये मोस्टली हम तब यूज़ करते हैं जब हम rpgle का कोड लिखते हैं या फिक्स फॉर्मेट कोड लिखते हैं। तो उस टाइम पे क्या होगा, जैसे अभी मैं कोई भी प्रोग्राम इसमें से ओपन कर लेता हूँ तो अब मुझे जैसे ये फ्री फॉर्मेट कोड है, पर इसका अलाइनमेंट मेरे को देखना है कि यहाँ पे मैंने do while start किया, तो अगर मैं पेज डाउन करूँगा तो इसका एंड डू भी इसके साथ में ही होना चाहिए। तो ये देखो यहाँ पे हो रहा है, तो ये अलाइनमेंट के लिए बहुत यूजफुल है। फिक्स फॉर्मेट में आप इससे पता कर सकते हो कि कौन सी लाइन कहाँ पे प्लेस कर रहे हो आप, ठीक है। तो ये इसको टर्न ऑन करते हैं हम मोस्टली जब भी हम इस पे सिस्टम पे वर्क कर रहे हैं। तो रूल लाइन में इसको टर्न ऑन कर दिया। अब इसमें हम एक चीज़ और कर सकते हैं, फॉलो कर्सर। अभी ये क्या है, फॉलो कर्सर पे है, पर आप चाहो तो इसको फिक्स भी कर सकते हो। जैसे अगर मैं चाहता हूँ कि एक लाइन पे ये फिक्स हो जाए, बाद में मूव नहीं करे, जैसे अभी जहाँ है वहीं फिक्स रहे, तो इसको कर दूंगा नो और ओके कर दूंगा। अब मैं कर्सर कहीं भी मूव कर रहा हूँ, ये लाइन मेरी फिक्स है, ठीक है। ये स्पेशली कोई डिज़ाइनिंग कर रहे हैं हम इस तरह की, जहाँ पे हमारे को एक आइडिया के लिए एक लाइन फिक्स रखनी है और बाकी हम खुद अपने अकॉर्डिंग सेट करेंगे, तो हम ये यूज़ करते हैं मोस्टली, ठीक है। तो रूल लाइन में से जाके इसको कर देते हैं follow cursor yes. Style, style में आप चाहो तो वर्टिकल लाइन ले सकते हो, हॉरिजॉन्टल या क्रॉस हेयर। तो इसको मैं हॉरिजॉन्टल में एक बार दिखा देता हूँ। अब ये हॉरिजॉन्टल हो गई है, ठीक है। तो ये हॉरिजॉन्टल ही दिखाएगी, वर्टिकल नहीं दिखाएगी। उसी तरह से अगर आप इसको वर्टिकल पर सेट करोगे तो ये सिर्फ वर्टिकल लाइन शो करेगी, अदरवाइज ये अब, अब ये वर्टिकल में शो कर रही है। पर मोस्टली जो हम इसको यूज़ करते हैं वो यूज़ होता है ये क्रॉस हेयर पे, क्योंकि इससे ही आपको क्लियर होगा कि कौन सी लाइन हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक्सेस पे मीट कर रही है, ठीक है। अब इसमें रूल लाइन में ये हमने पूरा कवर कर लिया। अब है साउंड का। साउंड में क्या होता है, क्लिकर एरर आएगा तो कौन सा साउंड होना चाहिए, नॉर्मल, ओके, ऑफ, ठीक है। यहाँ से आप म्यूट कर सकते हो, ऑफ, म्यूट ऑफ है यहाँ पे, ठीक है। म्यूट ऑन कर सकते हो, अलार्म है, ये कुछ डिफरेंट डिफरेंट साउंड है। तो ये जैसे ही आप इसको टेक्स्ट करो, यहाँ पे टेस्ट पे क्लिक करोगे तो ये आपको साउंड भी प्रोड्यूस करके देगा और उस साउंड को आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। जैसे कभी कुछ एरर जनरेट होता है तो कौन सा साउंड आना चाहिए, नॉर्मल क्लिकर, ठीक है, पेस्ट इनकम्प्लीट का कौन सा साउंड आता है। ये कुछ साउंड के ऑप्शंस हैं। मैं इसको रीसेट ऑल कर देता हूँ क्योंकि इसको मोस्टली हम नहीं चेंज करते, जो सिस्टम डिफ़ॉल्ट सेट है वही हम यूज़ करते हैं। फिर है हमारे पास एक व्यू वाला। इसमें क्या होता है, जो कॉलम से ये वाले जो पोर्शन है ये हम अभी के लिए नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि ये इतना यूज़ नहीं लेते। अभी हम सिर्फ ये कॉलम सेपरेटर इसमें से कवर करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, बाय डिफ़ॉल्ट डॉट पे सेट है, ठीक है। ये मैं आपको पहले एक सेशन ओपन करके दिखा देता हूँ ये कॉलम सेपरेटर कौन से हैं। रन द सेम, ठीक है, ये मैंने रन द सेम किया। अब आप यहाँ पे देखोगे कि डॉट लाइन शो हो रही है आपको, डॉट डॉट डॉट, ये कॉलम सेपरेटर है, यहाँ पे भी आ रहा है, है ना। इसको हम चेंज करके देखते हैं। तो इसी से ही हम यहाँ पे जाएंगे ऑप्शन पे, व्यूइंग पे डॉट को हम कर देते हैं लाइन। तो जैसे आप लाइन पे क्लिक करके ओके करोगे तो ये लाइन में सेपरेट हो गया, ठीक है। ये लाइन सेपरेटर है, बट ये इतना अच्छा नहीं लगता यूआई के लिए, तो हम इसको वाप-, इसको चाहो तो आप ऑफ भी कर सकते हो। अगर मैं व्यूइंग पे जाके इसको कर देता हूँ ऑफ तो ये कोई भी सेपरेटर नहीं दिखाएगा। तो ये अभी कोई सेपरेटर नहीं दिखा रहा है ना। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है, मतलब आप इसके थ्रू इसको ऑफ भी कर सकते हो। नॉर्मली ये डॉटेड पे सेट रहता है, बट इसको हटा के आप इसको ऑफ भी कर सकते हो, तो ये आपके लिए यूज़फुल रहेगा। तो ये कुछ फीचर्स हैं जो हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। ये फिर है row column indicator on O I A, indicator row column, ठीक है। इसको अगर ऑफ करूँगा मैं और ओके करूँगा तो आपको दिखेगा यहाँ से ये ऑफ हो गया, मतलब यहाँ पे वो रो कॉलम इंडिकेटर था वो अब नहीं शो हो रहा, ठीक है। इसको वापस से इस पर क्लिक करके व्यूइंग, तो ये रो कॉलम इंडिकेटर तो हमें चाहिए रहता है जब भी हम डिज़ाइनिंग करते हैं, यही यूज़ करते हैं। इनपुट करेक्टर वैलिडेशन, इनको भी ऑन कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब जो भी हम वैल्यूज़ वगैरह डालते हैं उसका यहाँ पे आप देखोगे जहाँ भी कर्सर है वहाँ पे उसका एक्स और वाई कोऑर्डिनेट वो शो कर रहा है, ठीक है। व्यूइंग में ये ऑप्शन है। फिर ये वाले ऑप्शंस हम अभी के लिए डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ये बाद में हम डिस्कस करेंगे। और मैं इसको चाहो तो रीसेट ऑल भी कर सकते हो अगर आपने कोई चेंजेस नहीं किए हैं तो, बट मैंने चेंज किया है यहाँ पे कॉलम सेपरेटर ऑफ किया है तो मैं इसको ओके कर दूंगा। तो ये हमने जो ऑप्शन कवर किया वो है set display cursor and text options, ठीक है। तो I hope ये पोर्शन आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट पोर्शन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.